Hi guys, welcome back to our YouTube channel diploma world. आज की इस वीडियो में आपको Polytechnic के आ, एक अपडेट देने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरे सभी यूपीबीटी के जितने भी स्टूडेंट जो हमारे चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। तो एक जो सवाल है वो बहुत ही आ, एक जो सवाल है बहुत सारे छात्र छात्रों के पास रहता है जो यूपीबीटी से Polytechnic करते हैं कि Polytechnic की जो ईयर बैक होती है वो कैसे लगती है और क्या-क्या उपाय होते हैं जिनसे हम बच्चा अगर करे, अगर वो सही से तैयारी करे या सही से क्या-क्या करे ऐसे कि जिसकी उसकी जो ईयर बैक है वो ना लगे। तो देखो ईयर बैक का क्या रूल होता है कि ईयर देखो आप Polytechnic करते हो, मैं आपको शुरू से सारी डिटेल बता दूँ। देखो Polytechnic आपका तीन साल का होता है, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, ठीक है। Polytechnic में क्या होता है, अगर आपकी चार बैक है, चार से ज-, चार बैक है तो आप मतलब चार प्लस मतलब चार से ज़्यादा अगर आपकी बैक है तब उस कंडीशन में आपका ईयर बैक लगता है, ठीक है। और अगर आपकी चार बैक है या चार से कम बैक है वो भी एक ईयर में, तो आपका ईयर बैक नहीं लगता। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट सेमेस्टर में किसी छात्र की तीन बैक आ गई, सेकंड सेमेस्टर में अगर उसको मौका मिलेगा फर्स्ट सेमेस्टर की सारी बैक क्लियर करने का और उसने अगर मान लीजिए नहीं कर पाया तो तीन इसमें आ गई, सेकंड सेमेस्टर में दो आ गई, ठीक है। तो तीन और दो मिलके कितनी हो गई, पाँच। इस कंडीशन में इस छात्र छात्रा की क्या लग जाएगी, ईयर बैक, ठीक है। तो ये होता है ईयर बैक। सपोज अगर फर्स्ट फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर, फर्स्ट सेमेस्टर में अगर दो बैक हैं, सेकंड सेमेस्टर में अगर दो हैं, तो ये टोटल मिला के चार हो जाएंगी। तो इस कंडीशन में बच्चा बैक के साथ पास होता है और वो सेकंड ईयर में प्रवेश ले सकता है, ठीक है। अब मान लीजिए सेकंड ईयर में चार बैक हो जाएं तो भी वो बच्चा अगले साल थर्ड ईयर में एडमिशन ले सकता है, लेकिन उसको आठ बैक क्लियर करनी पड़ेंगी, आठ बैक के एग्जाम देने पड़ेंगे। मतलब एक साल में चार से ज़्यादा बैक नहीं होनी चाहिए। अगर एक साल में चार से ज़्यादा बैक आ रही हैं तो आपकी ईयर बैक लग जाएगी, ठीक है। तो I hope आप समझ चुकी हैं कि ईयर बैक कैसे लगती है। और आपको दूसरी चीज़ मैं बता दूं कि ईयर बैक कब नहीं लगेगी। देखो आपके, आप अगर कॉलेज में अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो और अगर आपने U T one, U T two, जैसे मान लीजिए आपके कॉलेज में यू टी वन होता है, फिर U T two unit test दो, पहला और दो, ठीक है, दो यूनिट टेस्ट आपके यहाँ होते होंगे, और एक होता है आपका प्री बोर्ड जिसको हम बोलते हैं मिड सेम, एक ही होता होगा, ठीक है। तो टोटल मिला के तीन एग्जाम आपके होते हैं, हर सब्जेक्ट्स के तीन पेपर होते हैं, मतलब U T one, U T two और प्री बोर्ड। अगर आपने U T one, U T two और प्री बोर्ड का अगर पेपर, अगर जो आपको आपके कॉलेज में पेपर मिलता है वो जो कराते हैं, वो अगर आपने पेपर तीनों पेपर रट लिए और अगर आप फाइनल एग्जाम देने चले जाते हो तो इस कंडीशन में भी आपकी बैक नहीं लगेगी, आप आराम से पास हो सकते हो, ठीक है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। तो मिलते हैं अगली, अगली किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, बाय बाय।